नमस्कार साथियों, और आप सभी का Literature Lovers में बहुत बहुत स्वागत। मैं हूं ए के एस राजवीर। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज Subscribe कर लीजिएगा ताकि आपको सारी अपडेट आती रहे संबंधित एग्जाम्स की, जिनकी भी आप प्रिपरेशन करते हैं टीचिंग एग्जाम्स की। दोस्तों, ये वीडियो एक डेमो वीडियो है, आपके किसी भी एग्जाम के लिए आप इसे कंसीडर कर सकते हो। जिस भी एग्जाम में आपका Macbeth By William Shakespeare prescribed हो उसके लिए आप एक डेमो मान सकते हैं। UGC NET SET, assistant professorship या फिर टीजीटी पीजीटी लेवल का एग्जाम या कोई भी अदर एग्जाम हो, अगर ये टॉपिक प्रेस्क्राइब्ड है, इस वीडियो को देखने के बाद हर एक टॉपिक एग्जाम पॉइंट मतलब पूरा सब कुछ क्लियर हो जाएगा इससे संबंधित। तो चलिए फिर शुरू करते हैं बिना किसी एड ब्रेक के। और अगर आपको कोर्स से संबंधित जानकारी चाहिए हो तो नीचे नंबर चल रहा है, उस पर मैसेज कर सकते हैं, या यहां पर नंबर दिया हुआ है, इस पर अपना नाम और कोर्स का नाम व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो चलिए फिर बिना किसी डिले के हम लोग आज शुरू कर लेते हैं अपनी क्लास, यानी बातचीत अपनी इस प्ले के बारे में। देखिए, अगर बात करें macbeth जो है william shakespeare का बहुत ही अच्छा प्ले है। william shakespeare ने अपनी लाइफ टाइम में बहुत सारे प्लेज लिखे, जिनमें से 37 प्लेज के नाम हमारे और आपके सामने आते हैं एंड 154 सोनेट्स। इसके अलावा कुछ उन्होंने लॉन्ग नैरेटिव पोएम्स भी लिखी थी। लेकिन william shakespeare को क्या कहा जाता है? Crown of English playwrights. Elizabethan जो टाइम पीरियड है उसका नाम भी इवन एज ऑफ शेक्सपियर पड़ गया। क्यों? क्योंकि william shakespeare एक प्रोमिनेंट और डोमिनेंट फिगर रहे इस टाइम पीरियड में, और उनकी राइटिंग में, जैसे वैसे राइटिंग तो मैंने बताया 37 प्लेज की है, लेकिन william shakespeare की जो चार ग्रेट ट्रेजेडीज हैं वो वर्ल्ड फेमस है, सब कोई उनके बारे में पढ़ना चाहता है, सब कोई उनके बारे में जानना चाहता है। आज मैं जिस प्ले की बात करूंगा, ये जो चार ट्रेजेडीज हैं आपकी, उनमें से है Hamlet, Othello, Macbeth, King Lear. So basically King Lear और macbeth होना चाहिए, Hamlet, Othello and King Lear and then Macbeth. So basically आज मैं जिस प्ले की बात करने वाला हूं ये है दोस्तों Macbeth By William Shakespeare. ये जो macbeth प्ले है बेसिकली इसका जो टाइम पीरियड है, थोड़ा सा william shakespeare के वर्क्स को लेकर के ये जो डेट लिखी रहती है ईयर, ये थोड़ा सा मतलब कई बार डिस्प्यूट में आ जाता है। 5-6 के टाइम पीरियड में दोस्तों आपको ये प्ले नजर आता है, परफॉर्मेंस इसकी होती है। इस प्ले के रिगार्डिंग मैं कुछ बातें आपको बताना चाहूंगा। ये जो प्ले है, इस प्ले का बैकग्राउंड जो लिया गया है वो पहला एग्जाम पॉइंट है आपके लिए हॉलिनसेड क्रॉनिकल से। अभी मैं समरी भी कवर करूंगा। हॉलिनसेड क्रॉनिकल से बेसिकली, और ये हॉलिनसेड जो क्रॉनिकल है इसको बेसिकली इसके साथ हम किसको एसोसिएट करते हैं, राफेल हॉलिनसेड को। ये उन्हीं के साथ एसोसिएटेड है क्योंकि हॉलिनसेड क्रॉनिकल में इंग्लैंड, स्कॉटलैंड है ना और आयरलैंड की हिस्ट्री लिखी थी, तो ये बेसिकली उसी तरह का एक प्ले है। ये जो प्ले है तो इस प्ले को macbeth ने लिखा था बेसिकली क्योंकि उस टाइम पीरियड में किंग जेम्स राजा बन गए थे आपके इंग्लैंड के, है ना, क्योंकि किंग जेम्स जो है राजा बनते हैं इंग्लैंड के कब, तो किंग जेम्स आपके राजा बन जाते हैं, ये वो टाइम पीरियड था 1603 के टाइम पीरियड में, जहां से आपका जैकोबियन टाइम पीरियड शुरू हो जाता है। तो उस समय किंग जेम्स राजा थे, तो उसी टाइम पीरियड में लिखा था। वैसे मैं आपको एक बात बता दूं, एग्जाम में एक दूसरा क्वेश्चन आया करता है कि जो है किसे जो है ब्लैक मैजिक या कह दीजिए कि जो मैजिक एंड ऑल है तो किस किंग को इंटरेस्ट था, तो ये जेम्स ही थे जिनको काफी ज्यादा ब्लैक मैजिक या ब्लैक आर्ट में आ, काफी इंटरेस्ट हुआ करता था, है ना। तो ये एक इंटरेस्टिंग बात दूसरी है जो आपको माइंड में रखने की जरूरत है, क्योंकि ये जो आप प्ले पढ़ने वाले हैं आज मेरे साथ, तो इस प्ले में आप देखेंगे तो यहाँ पर मैजिक और खास करके जो घोस्ट एंड ऑल है उस एटमॉस्फेयर का काफी अच्छे से यूज किया गया है, तो ये उसी से संबंधित है। कहते हैं कि ये जो स्टोरी है किंग जेम्स जो थे उनके डिसेंडेंट के साथ इस मतलब एसोसिएटेड है, उनके जो पूर्वज रहे। तो जो बैंको यहाँ पर एक कैरेक्टर आपको नजर आएगा इस प्ले में आपको, तो बैंको जो थे तो मतलब इन्हीं के बेसिकली डिसेंडेंट थे, इन्हीं के पूर्वजों के साथ ही एसोसिएटेड है इस प्ले की स्टोरी। साथ में अगर देखा जाएगा इस प्ले के रिगार्डिंग, तो प्ले के रिगार्डिंग आइए मैं थोड़ी सी बातचीत कर लेता हूं। ये एक ट्रेजेडी है बेसिकली, और किस तरह की ट्रेजेडी है, तो ये बेसिकली एक ट्रेजेडी ऑफ एम्बिशन है, ट्रेजेडी ऑफ एम्बिशन, क्योंकि यहां पर जो है जो आपका macbeth है उस वो बहुत ही ज्यादा एम्बिशियस है, बहुत ही ज्यादा वॉल्टिंग एम्बिशन कहा जाता है उसे, है ना, वॉल्टिंग एम्बिशन, बहुत ही ज्यादा एम्बिशन से भरा हुआ इंसान है ये macbeth. तो ये बेसिकली ट्रेजेडी ऑफ एम्बिशन है, तो आप कह सकते हैं vaulting ambition is the tragic flaw of this particular play. इस प्ले का जो है ट्रेजिक फ्लॉ जो है क्या है, वो है वॉल्टिंग एम्बिशन। अब इसके बाद दोस्तों आते हैं हम थोड़ा सा, जो भी पॉइंट मुझे याद आता जाएगा मैं आपको बताता चलूंगा। सबसे पहले मैं प्ले के कैरेक्टर्स के बारे में आपको इंट्रोड्यूस कर दूं, क्योंकि एग्जाम में आपके क्वेश्चन आ सकते हैं। इधर साइड ये थोड़ा सा फिगर्स के साथ वो जो कैरेक्टर्स है उनको दिखाया गया है, इधर मैंने टेक्स्ट में लिखा हुआ है पूरे कैरेक्टर्स के नाम। तो देखिए, जैसे देखिए macbeth, ये macbeth आपका लीड कैरेक्टर है, प्रोटैगनिस्ट है इस पर्टिकुलर प्ले का, क्योंकि ये एक ट्रेजेडी है तो इसी का डाउनफॉल होने वाला है। ये बेसिकली एक कैप्टन है आर्मी का, किस आर्मी में, तो ये क्योंकि प्ले स्कॉटलैंड में सेट है ना, स्कॉटलैंड में इसकी सेटिंग है। तो जो स्कॉटलैंड के उस समय के राजा थे उनका नाम था किंग डंकन। तो किंग डंकन की आर्मी में ये एक कैप्टन है और इसी का एक दोस्त है macbeth का जिसका नाम है बैंको। तो ये दोनों लोग बेसिकली क्या है, कैप्टन है, दोनों जो है आर्मी में कैप्टन है, ठीक है, यस। बाद में अगर देखा जाए तो macbeth की काफी कुछ पदोन्नति हो जाएगी, वो विचेस की प्रोफेसी के बाद यहां पर आपको नजर आएगा। तो macbeth जो है हो गया, और लेडी macbeth ये इनकी वाइफ है। वैसे लेडी macbeth बड़ी खतरनाक टाइप की वाइफ है, ऐसी वाइफ अब मैं कुछ कहूंगा नहीं आगे, है ना, बट बहुत ही खतरनाक टाइप की वाइफ है ये समझ लीजिए। और कई बार इन्हें फोर्थ विच कहा जाता है, फोर्थ विच। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कमेंट बॉक्स में ये जरूर बताइएगा मुझे कि फोर्थ विच किसने कहा है, किसको, लेडी macbeth को। बैंको जो है ये macbeth का काफी अच्छा फ्रेंड है, दोनों लोग साथ में फाइट करते हैं, साथ में ही फाइट करते हैं। अभी नॉर्वे और आयरलैंड की, अब नॉर्वे आयरलैंड एंड स्कॉटलैंड, तो एक साइड जो है आपका स्कॉटलैंड है, दूसरी साइड नॉर्वे और आयरलैंड है। इनके बीच में लड़ाई चल रही थी और ये दोनों लोग फाइट करने गए हुए हैं। ये जो प्ले आपका जब शुरू होगा तो दिखाते नहीं है, मतलब प्ले के बैकग्राउंड में ही आपको पता चलेगा, है ना, कि ऐसा है, ठीक है। प्ले के बैकग्राउंड में ही आपको पता चल जाएगा कि ऐसी बात है। इसके बाद अगर आप देखें कि डंकन, डंकन जो है ये किंग है स्कॉटलैंड का। फ्लीन्स जो है ये बैंको का बेटा है, एक बेटा है बैंको का, बैंको का सन है ये। और डोनाल्बेन एंड मैल्कम ये दो बच्चे हैं बेसिकली किसके, तो ये बच्चे हैं आपके किंग डंकन के। किंग डंकन के दो बेटे हैं, Donalbain and Malcolm. Macduff basically ये एक then है। अगर then की बात करें कौन होते हैं then, क्या होते हैं then, तो then के लिए बड़ा मेरा सिंपल कहना है कि जैसे कुछ चुनिंदा लोग, जाने माने लोग, ये बेसिकली एक नोबल मैन है, है ना, और स्कॉटलैंड के नोबल मैन है और ये भी बेसिकली एसोसिएटेड है डंकन की कोर्ट के साथ, है ना, बिल्कुल। Lennox, Ross and Menteith, Angus, Caithness, ये बेसिकली ये भी नोबल मैन ही है, स्कॉटलैंड से इन सब का एसोसिएटेड है, एसोसिएशन है। और इंक्लूडिंग मैकडफ, लेनॉक्स, रॉस, ये सारे लोग क्योंकि किंग डंकन को काफी अच्छे से चाहते थे और ये जान भी चुके थे ना कि जो प्लानिंग करी गई है, प्लानिंग क्योंकि अभी लेटर ऑन एक प्लानिंग होगी, उस प्लानिंग के बारे में बातचीत होगी, तो ये सभी लोग अगेंस्ट हो जाते हैं macbeth के। क्यों अगेंस्ट हो जाते हैं? क्योंकि जो macbeth ने काम किया है, मर्डर किया है, क्योंकि वो मर्डरर बन गया है धीरे धीरे, तो इसीलिए ये उससे नाराज थे कि ये एक टायरनिक रूल है और टायरनिक रूल नहीं चलेगा।
एक दोस्तों यहाँ पर आपको पोर्टर भी मिलता है, तो इसमें बड़ा फेमस सीन कहलाता है वो, जिसका नाम है पोर्टर सीन। क्या बोलते हैं हम लोग इस सीन को? पोर्टर सीन के नाम से हम लोग जानते हैं। इस प्ले में आपको नजर आएगा। Basically porter scene comic relief भी कहलाता है, ठीक है, यस, कॉमिक रिलीफ भी कहलाता है। कॉमिक रिलीफ एक डिवाइस है जो बेसिकली प्लेज में यूज किया जाता था। इसका मतलब ये होता है कि जैसे जो ऑडियंस जो है, जो प्ले देख रहे होते हैं कंटिन्यूअसली, तो काफी देर जब प्ले देखते रहते हैं और कंटिन्यूअसली ट्रेजिक सीन्स आते रहते हैं, तो ऐसा ना हो कि उनका मूड चेंज ना हो, तो मूड चेंज करने के लिए थोड़ा सा लाइटर लाफ्टर, मतलब एक तरह से हँसी मजाक का माहौल क्रिएट किया जाता है, है ना। Yes, and old man is also there, the doctors, three commentators on event, ये भी कुछ और कैरेक्टर हैं। यहां पर विचेस भी हैं बेसिकली, तो थ्री विचेस आपको नजर आती हैं, है ना। Yes, three witches, three agents of fate, यही लोग हैं जो बेसिकली आ, आ, मतलब ये जो थ्री विचेस हैं यही लोग प्रोफेसी करती हैं, और इनकी जो हेड है उसका नाम है हैकेट, हैकेट नाम है, ठीक है। सो ये उनकी हेड है बेसिकली। और इसके बाद थ्री एजेंट ऑफ फेट, तो ये जब दूसरी बार macbeth विजिट करता है इन विचेस के पास, तो ये थ्री एजेंट से भी इसकी मुलाकात होती है। तो ये हैं आपके कैरेक्टर इस प्ले के जो आपको इस प्ले में मेन नजर आने वाले हैं। तो ये तो हो गया पूरा का पूरा कैरेक्टर्स के बारे में, है ना। बाकी आगे भी मैंने बहुत सारी चीजें रखी हुई हैं। देखिए जैसे कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट है macbeth से एसोसिएटेड, कौन कौन सी इंपॉर्टेंट लाइन है, वो सारा कुछ मैंने बिल्कुल रखा हुआ है बड़े अच्छे से और बड़ी समझदारी के साथ। अब आती है बात की सर इसकी समरी क्या है। थोड़ा समरी लाइन पर अगर हम फोकस करें तो आइए फटाफट अपनी समरी लाइन पर हम लोग फोकस कर लेते हैं, क्या है इस पर्टिकुलर प्ले में, ठीक है। यस, देखिए जैसे ही प्ले शुरू होता है तो एक डिवाइस होता था बेसिकली कि किस सीन को स्टेज में दिखाया जाए और किस सीन को स्टेज में नहीं दिखाया जाए। ये एक टाइप का डिवाइस होता था और बड़ा पहले से ही यूज किया जाता रहा है प्लेज में। तो यहां पर किस सीन को पहले दिखाया जाए ना दिखाया जाए, क्योंकि स्कॉटलैंड, आयरलैंड और नॉर्वे इनकी लड़ाई चल रही है बेसिकली एक, तो अब इस लड़ाई को स्टेज में नहीं दिखाया जा सकता, इसीलिए ये ऑफ स्टेज है। एक मैसेंजर आएगा, मैसेंजर बता देगा कि ऐसा ऐसा हो रहा है, है ना, क्योंकि स्टेज पे लड़ाई दिखा पाना संभव नहीं है, बड़ी इतनी सारी आर्मी, घोड़े, है ना, तमाम तरह की और लड़ाइयां, तो ऐसा दिखा पाना संभव नहीं है। तो एक मैसेंजर आता है और बैंको डंकन को बताता है कि जो macbeth है और बैंको है, ये दोनों लोग बढ़िया से लड़ रहे हैं सेना, मतलब फाइट कर रहे हैं, दोनों सेनापति बड़े अच्छे से लगे हुए हैं लड़ाई में, और इन्होंने इवन लड़ाई जीत भी ली है और अब जीत करके लौट रहे हैं। किंग डंकन को यह बताता है, है ना। यस, then of Cawdor को हरा करके अब ये लोग वापस आ रहे हैं।
तो जब ये ऐसी सूचना सुनी किंग डंकन ने, तो किंग डंकन खुश हो गया कि यार कितने बढ़िया लड़ने वाले हैं ये लोग, इन लोगों ने मेरे लिए लड़ा और लड़ने के बाद अब वापस आ रहे हैं। तो डंकन का कहना है कि मैं चाहता हूं कि macbeth को, एक यहां पर वर्ड यूज किया गया है बेलूनाज ब्राइड ग्रूम, है ना, याद रखिएगा एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, बेलूनाज ब्राइड ग्रूम, है ना। हो सकता है स्पेलिंग में थोड़ी मिस्टेक हो तो आप लोग मिस्टेक जो है स्पेलिंग थोड़ा चेक कर लीजिएगा। बेलूनाज ब्राइड ग्रूम, बेलूना जो है एक डेटी है, गॉडीज ऑफ वॉर बेसिकली मानी जाती है। सो, uh, मतलब इनके जो हस्बैंड है बेलूनाज ब्राइड ग्रूम यानी कि मार्स, तो वही जो है, uh, उन्हीं का रेफरेंस दिया गया। तो यहां पर macbeth को कंपेयर किया गया है। अब इतना बताने के बाद डंकन ने कहा कि macbeth को then of कॉडर और then of ग्लेमिस घोषित कर दिया जाए, मतलब उपाधि और उसको ये सब कुछ दिया जाए, क्योंकि भाई राजा खुश हो गया और ऐसा आपने मूवीज में देखा होगा। इसके बाद दूसरा सीन जो है, तो अब यहां पर macbeth और बैंको दोनों लोग जीतने के बाद चले आ रहे हैं, वापस चले आ रहे हैं। जो प्ले है तो प्ले में एक और आपको इंटरेस्टिंग पार्ट नजर आता है। जो विचेस हैं, विचेस कहती हैं fair is foul, foul is fair and let's fog in fill the air. So fair is foul, foul is fair, यानी कि जो फेयर है, जो अच्छा है वो हमारे लिए बुरा है और जो बुरा है वो हमारे लिए फेयर है। तो अब ये लोग प्लानिंग कर रही हैं कि कैसे मिला जाए macbeth से और कहां पर मिले हम macbeth से, है ना, कहां पर मिला जाए macbeth से और कैसे मिले, ये बिल्कुल प्लानिंग चल रही है। अब होता क्या है गाइस कि अब प्लानिंग तो चल रही है, प्लानिंग के बाद अपना सब कुछ काम हो रहा है। इन्होंने कहा कि हम मिलेंगे डंजन में, यहां पर मिलेंगे, एट the Heath मिलेंगे, अपना डिसाइड कर लिया। अब ये जब दोनों लोग चले आ रहे थे तो दोनों लोगों को विचेस नजर आ जाती हैं, जिनमें से macbeth और बैंको दोनों ने विचेस को देखा। macbeth ने सोचा थोड़ा बात कर ली जाए, तो macbeth का स्वागत करती हैं हेल then of कॉडर, कि मतलब then of कॉडर का स्वागत है। किंग हेयर आफ्टर, इसके बाद किंग भी बनोगे, राजा भी बनोगे। इन विचेस ने कह दिया, जो थ्री विचेस थी उन थ्री विचेस ने कह दिया कि देखो हम तुम्हारा स्वागत करते हैं। बैंकों के, बैंकों से कहा कि देखो तुम्हारे जो बच्चे होंगे वो राजा बनेंगे। बात यहां पर यह है कि अगर macbeth जो है राजा बनेगा तो macbeth के बच्चे ही राजा बनेंगे ना, बैंकों के बच्चे क्यों राजा बनेंगे। उस समय तो macbeth ने कुछ नहीं सोचा और macbeth को लगा कि ये झूठी बात है, लेकिन थोड़ी ही देर में एक मैसेंजर आता है और मैसेंजर ने कहा कि देखिए जो है आपको राजा जो किंग डंकन है उन्होंने आपको then of कॉडर एक ऊंचा रैंक दिया है, एक ऊंचा रैंक है बेसिकली जो आपको दिया है, है ना। यस, समझ गए बिल्कुल। बस इतनी बात सुनना था तो लगा यार macbeth को कि एक पहली जो प्रोफेसी है वो तो सही हो गई। अब जब पहली प्रोफेसी सही हो गई है तो फिर आगे का काम देखते हैं, आगे क्या होने वाला है। बेसिकली अब जो है, अ, बैंको वो जो विचेस थी उनकी बातों को सीरियसली नहीं ले रहा है, मजाक उड़ा रहा है कि ऐसा होगा वैसा होगा, है ना। यस, आगे दोनों लोग चलते हैं। macbeth जो है तो macbeth जाता है किंग डंकन के पास। तो किंग डंकन के पास जब पहुंचा तो किंग डंकन ने कहा कि बधाई दी और बधाई देने के बाद खुश हुए। किंग डंकन ने कहा कि macbeth मैं तुम्हारा कासल विजिट करना चाहूंगा, कासल ऑफ इनवर्नेस नाम है उसका, सो इनवर्नेस मैं विजिट करना चाहूंगा। उपाधियां तो दे दी गई, स्वागत किया गया। अब मैं उसने कहा कि मैं कासल विजिट करना चाहूंगा किंग डंकन ने। तो macbeth ने कहा ठीक है। macbeth यहां से फटाफट जाता है, अपने कासल पहुंचता है लेडी macbeth के पास और लेडी macbeth से बताया कि मुझे तीन वियर्ड सिस्टर मिली थी। बेसिकली तीन वियर्ड जो सिस्टर हैं मतलब कि वो वही विचेस, तो वो तीन विचेस मिली थी। उन्होंने मुझे कहा तुम then of कॉडर बनोगे, then of ग्लेमिस बनोगे, तो वो तो मुझे बना दिया किंग डंकन ने। एक बात और कही थी किंग हेयर आफ्टर, लेकिन मुझे यकीन नहीं होता मैं किंग कैसे बनूंगा। तो लेडी macbeth ने और macbeth दोनों ने मिलकर के फिर प्लान किया कि जब किंग आएंगे, यानी कि किंग तो आएंगे ही विजिट करने के लिए, तो जब किंग आएंगे तो हम फटाफट क्या करेंगे, उनके मर्डर का जो है प्लान कर देंगे और उनका मर्डर भी कर देंगे, है ना। यस, अब वैसे यहां पर तो लेडी macbeth को पूरा का पूरा यकीन हो गया था कि ऐसा बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि थोड़ा सा किंग जो लेडी macbeth है ना इस प्ले में, तो लेडी macbeth को किस तरह से दिखाया गया है, तो अगर इन शॉर्ट कहूं मैं तो लेडी macbeth को कुछ ऐसी जादुई शक्तियों से भरा हुआ भी दिखाया गया है अ लिटिल बिट। प्लान ये होता है macbeth और लेडी macbeth के बीच कि किंग डंकन जब आएंगे तो किंग डंकन को हम मार देंगे। मारेंगे कैसे? जो उनके पहरेदार होंगे उनको शराब पिलाई जाएगी बढ़िया से, और शराब पिलाने के बाद मर्डर का इल्जाम दोनों पर जो बेसिकली जो पहरेदार होंगे उन पहरेदारों पर लगा दिया जाएगा किसी भी तरह से, और बाकी का काम हम लोग कर लेंगे। मतलब कुल मिलाकर के इस तरह का एक प्लान चला, कुल मिलाकर के एक इस तरह का प्लान चला कि ये किया जाएगा। किंग डंकन विजिट करते हैं। किंग डंकन जब विजिट में आते हैं तो उनको लगता है कि ये जो कासल ऑफ इनवर्नेस है ना, बड़ा ही अच्छा प्लेस है, प्लीजेंट प्लेस है और बड़ा मजेदार प्लेस है। अब किंग डंकन आ गए, उन्होंने लगा कि मतलब अब विजिट करते हैं, चले गए। मेहमान नवाजी हुई, खाना पीना हुआ। रात में किंग डंकन सोने चले गए। लेडी macbeth ने बहुत सारी बातें करी। लेडी macbeth का कहना था कि macbeth तुम डरो नहीं, look like innocent flower but be serpent under rust.
तुम, मतलब ये लाइन ही है आपके प्ले में, look like innocent flower but be serpent unders. बाहर से तुम बड़े सीधे साधे सुथरे साफ नजर आओ, लेकिन अंदर से एक विषैले नाग की तरह, सांप की तरह तुम बन जाओ। और लेडी macbeth का यह भी कहना है कि अगर मेरे फादर की तरह बैंको नहीं दिख, ये डंकन नहीं दिखता तो मैं खुद ही उसे मार देती। इतनी हिम्मत रखती थी। मतलब ये स्टेटमेंट ही है कि अगर वो मेरे फादर से रिजेंबल नहीं करता तो मैं खुद ही उसे मार देती। लेटर ऑन किसी भी तरह से macbeth और लेडी macbeth, यानी कि macbeth ने मर्डर कर दिया किंग डंकन का। और डंकन के मर्डर के बाद जो बहुत सारा खून बहा उसको समेटने की कोशिश करी लेडी macbeth ने किसी भी तरह से। और macbeth को हेलुसिनेशन नजर आ रहा था, उसे एक डैगर नजर आ रहा था, बेसिकली ये डैगर सीन कहलाता है। तो डैगर उसे नजर आ रहा था और वो घबरा रहा था, है ना। सो लेडी macbeth कहती है कि a little water can clean this deed, ये मतलब सब कुछ धो डालेगा। मर्डर हो गया। मर्डर होने के बाद गई जो बैंक, ये जो है डंकन के जो दो बेटे थे, एक का नाम था डोनाल्बेन और एक का नाम था मैल्कम, ये दोनों लोग भाग गए। एक चला गया इंग्लैंड और एक चला गया आयरलैंड। दोनों लोग वहां से भाग जाते हैं अपनी जान बचा करके कि पता नहीं क्या हुआ है। इधर अगर देखा जाए तो जो मैकडफ है और अदर जो नोबल मैन है उन लोगों को थोड़ा सा शक होता है। झूठा दिखावा करता है macbeth कि मुझे गुस्सा आ गया है, और जो गेट कीपर होते हैं क्योंकि उनको बहुत ही ज्यादा शराब पिलाया था लेडी macbeth ने, अब वो जो है बिल्कुल नशे में धुत थे, तो उनको भी मार डालता है, स्टैब कर देता है macbeth. और जब उनको मार डालता है तो फिर क्या, सब कहानी ही खत्म हुई। वैसे कुछ लोग जैसे जो नोबल मैन थे जिनमें से मैकडफ, लेनॉक्स एंड ऑल, ये कुछ समझ रहे थे। सुबह का मौसम बड़ा खराब था, तो जैसे कहते हैं ना कि जब ट्रेजेडीज ऐसी होती हैं, कोई बड़ी हस्ती मरती है तो इवन प्रकृति भी अपने दूसरे विकराल रूप में आ जाती है, तो ऐसा ही कुछ था। खैर अब बन गया जो है macbeth राजा। macbeth को राजा कैसे बनाया गया, क्योंकि अब इनकी डेथ हो गई तो राजा macbeth बन गया। जब ये किंग बन गया तो अब इसको एक डर सताता था macbeth को कि उन विचेस ने कहा था कि बैंकों के जो डिसेंडेंट होंगे उनकी फैमिली के वो राजा बनेंगे। अब macbeth ने प्लान ये किया कि एक काम करते हैं, एक और व्यवस्था करते हैं, कुछ मर्डरर हायर कर लेते हैं, है ना, यस, और मर्डरर हायर करके बैंको और फ्लिन्स, बैंको का बेटा है फ्लिन्स, इन दोनों को निपटा देते हैं। मर्डरर हायर किया, भेजा, लेकिन होता क्या है यहां पर, बैंको तो मार दिया जाता है लेकिन फ्लिन्स बच करके भाग जाता है। इधर शाही भोज का आयोजन है, उस भोजन में बैंको को भी बुलाया गया है।
तो macbeth जो है बार बार उसे बैंको का घोस्ट नजर आता है बेसिकली, और घोस्ट देख देख करके वो डरता है। ब्लडी, एक बहुत ही ज्यादा ब्लड से सना हुआ macbeth, बैंको का चेहरा नजर आता है macbeth को, और macbeth परेशान है। हालातों को संभालने का काम करती हैं लेडी macbeth. लेडी macbeth ने पूरी हालातों को संभाला और संभालने के बाद किया क्या, तब आप समझ सकते हैं कि करेंगी क्या। उसने कहा कि तबीयत इनकी ठीक नहीं है, है ना, यस। अब एक और बात आ गई macbeth में। macbeth रूल तो करने लगा स्कॉटलैंड में, स्कॉटलैंड का राजा बनने के बाद, लेकिन macbeth हमेशा अब उसे कोई रोक नहीं सकता था। वो एक ऐसा किंग बन चुका था जो बेसिकली जिस पर कोई रोक ना लगाए, कोई कुछ कर ना सके, तो ऐसा ही ये किंग बन चुका था macbeth. खैर, इसी तरह के सीन को लेकर के मैकडफ बिल्कुल भी बहुत ही ज्यादा परेशान था। मैकडफ जो है चाहता है कि वो इनसे मिले और एक अलग ही योजना बनाए ये सब लोग। तो मैकडफ चला जाता है यहां से, स्कॉटलैंड से macbeth चला जाता है। और जब macbeth स्कॉटलैंड से चला जाता है तो अब macbeth को लगता है कि यार मामला हो गया गड़बड़। macbeth ने सोचा कि अब आगे क्या होगा, क्योंकि विचेस ने जो कहा था वो सारी चीजें तो हो गई। macbeth ने सोचा चलो एक बार फिर से विजिट करते हैं हम उन वियर्ड सिस्टर्स को। तो macbeth एक बार फिर से उनको विजिट करने निकल जाता है। इस बार वो जो वियर्ड सिस्टर्स थी, यानी वो विचेस थी, उन्होंने एक कल्ड्रन प्रिपेयर की और कल्ड्रन में तमाम तरह की गंदी संदी चीजें डाली। मेढक की आंख, किसी की आंत, किसी की नाक, किसी का खून, किसी का कुछ, किसी के नाखून, तमाम सारी चीजों का डिस्क्रिप्शन दिया है william shakespeare ने, लेकिन वंडरफुल डिस्क्रिप्शन है। लाइन भी आती है वहां पर, bubble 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 toil and trouble, fire burn and cauldron bubble, ऐसे वो एक गाना भी गाती हैं। यहां पर macbeth जाता है और macbeth जानना चाहता है कि अब क्या हो सकता है, मुझे किससे खतरा है। तो जो विचेस हैं वो कहती हैं कि देखो पहली बात तो ये कि जब तक, पहले कहती हैं कि तुम टेस्ट करो, ये जो कल्ड्रन में हमने बनाया है उसे टेस्ट करो, वो टेस्ट भी करता है। लेकिन गाइस फिर पूछता है तो बताती हैं विचेस कि देखो कोई भी नेचुरली बॉर्न तुम्हें नहीं मार सकता, जो पैदा हुआ हो वो तुम्हें नहीं मार सकता, मतलब नेचुरली पैदा हुआ। दूसरी चीज वो विचेस ये कह देती हैं कि जब तक विरनाम वुड यहां तक नहीं आ जाता, डंसनेन कासल तक, सॉरी इन्वर्नेस कासल तक, तब तक तब तक तुम्हें कोई नहीं मार सकता। फिर क्या, अब जो है macbeth खुश था कि भाई जब मुझे ऐसा कुछ हो ही नहीं सकता, विरनाम वुड कैसे आ जाएगा काशल तक, और कैसे सब कोई तो पैदा ही होता है। macbeth खुश था, macbeth वहां से वापस लौटा। बस एक बात जरूर कहा विचेस ने कि मैकडफ से सावधान रहना क्योंकि वो सबसे पहले तुम्हारे अगेंस्ट है। तो macbeth लौटते ही सबसे पहले मैकडफ का पता लगाता है। मैकडफ चला गया था स्कॉटलैंड छोड़ के। तो macbeth ने मैकडफ के बच्चे, बेटे और उसकी वाइफ दोनों को मरवा दिया। लेडी मैकडफ को और उनके बेटे को, दोनों को मरवा दिया, यानी कत्ल करवा दिया। अब macbeth रूल तो कर रहा था, बड़े अच्छे से अपना लगा हुआ था, क्योंकि अब वो तो एक ऐसा राजा बन गया था जो बेकार हो। एम्बिशन उसकी बहुत ही ज्यादा थी। लेडी macbeth अपना लगी रहती थी। इधर जैसे ही मैकडफ को उसके बेटे और उसकी वाइफ के मर्डर की पत, मर्डर की खबर मिलती है, उसका खून खौल जाता है। वो कहता है कि बस अब कुछ तो करना ही होगा। मैकडफ ने फटाफट मैलकम से हाथ मिला लिया। मैकडफ ने सोचा कि चलो भाई मैलकम से अब हाथ मिलाते हैं और एक काम करते हैं कि करते हैं अटैक की तैयारी। और बस हाथ मिलाने के बाद ये योजना बनाने लगे। साथ में ये जो और भी नोबल मैन थे, ये नोबल मैन भी जो macbeth के साथ थे, ये भी मिल गए उनसे और सबने मिलकर के योजना बनाना शुरू किया कि किसी भी तरह से macbeth को हटाना पड़ेगा। macbeth को किसी भी तरह से हटाना पड़ेगा। अगर देखिए ऐसा नहीं हो पाया तो मामला हो जाएगा गड़बड़। ये जो पूरा आप साइड में देख रहे हैं ये पूरे कैरेक्टर्स, ये कुछ उसी पूरे के पूरे कैरेक्टर्स, मतलब जो जो भी जितना भी पार्ट है आपका, उस सबको बयां करते हैं। अब इन सब ने मिलकर के एक बेसिकली अपनी आर्मी तैयार कर ली और किंग्स से मदद मांगी, इंग्लैंड के किंग से। उधर जो है एक बेटा जो है आयरलैंड चला गया था, तो सबसे अब इनको मदद मांगने की जरूरत थी। फिर क्या, ये जब वहां से चलने लगे तो क्योंकि सेना बड़ी थी तो इनको लगा यार कि अब ऐसा ना हो कि मामला गड़बड़ हो जाए। तो इन्होंने कहा, कुछ जो अच्छे लड़ने वाले थे उन्होंने सलाह दिया कि एक काम करो, विरनाम वुड से कुछ ब्रांचेस काट लो पेड़ों की और वही लेकर के चलो ताकि नजर ना आए। macbeth इधर काशल में था। लेडी macbeth की हालत अब तक खराब हो चुकी थी। macbeth रात रात भर सो नहीं पाता था। डायलॉग भी है guys, Macbeth murdered sleep will sleep no more, क्योंकि macbeth ने डंकन को सोते हुए मारा था और अगर सोते हुए मारा था तो वो कभी सो नहीं पाएगा। लेडी macbeth इधर आपको नींद में चलती हुई नजर आती हैं, हाथ धोती रहती हैं और बोलती रहती हैं, is there smell of blood and hundreds of Arabia will not sweeten these little hand. खैर, आर्मी का अटैक और आर्मी के अटैक के बारे में एक जो है macbeth का एक सर्वेंट है जिसका नाम है Seyton, S E Y T O N, Seyton. ये बेसिकली यहां पर लिखा हुआ है, macbeth का एक जो सर्वेंट है। तो सीटन बताता है कि विरनाम वुड आ रहा है।
खैर, macbeth को अभी भी डर नहीं है कि कुछ हो सकता है, क्योंकि macbeth को लगता है कि यार नेचुरली तो सब लोग, सबका ही बर्थ होता है, है ना, तो फिर मुझे कैसे कोई मार सकता है। कोई बात नहीं, इसी सबको लेकर के सारा कुछ चलता रहता है। उधर से आर्मी आ रही, macbeth रेडी करता है अपने आप को। लेडी macbeth का डॉक्टरों से इलाज चल रहा है। लेडी macbeth ने सुसाइड भी कर लिया। लेडी macbeth ने सुसाइड कर लिया, जंप कर जाती हैं वो और जान दे देती हैं, क्योंकि उसकी जो मानसिक स्थिति थी वो खराब हो चुकी थी। देखिए, जब आप बहुत सारी चीजों को सोच लेते हैं ना, तो कई बार आपकी दशा खराब हो जाती है। अब macbeth को जब विरनाम वुड के बारे में पता चला तो उसे और एक झटका लगा कि यार मामला तो गड़बड़ होता जा रहा है। खैर, macbeth रेडी था। अब एक भयानक लड़ाई शुरू हो गई। लड़ाई सब लोग लड़ रहे थे। जब macbeth लड़ रहा था तो मैकडफ की जो सेना थी और मैलकम डोनाल्ड बेन ये सब लोग थे, तो इनका जो अटैक था भारी पड़ रहा था macbeth पर। और इसी बीच में macbeth ने यह भी कहा कि देखो मुझे वैसे भी कोई नहीं मार सकता। एक लाइन भी आती है macbeth की, tomorrow and tomorrow and tomorrow I have spent my whole life, life is a tale told by an idiot full of sound and fury signifying nothing. It is a tale told by an idiot. ये, ये जो है ना, it is a tale told by an idiot full of sound and fury. Sound and fury जो टाइटल है ना, विलियम फॉकनर ने यहीं से पिकअप कर लिया है। तो बस ये बोलता है, उसे लगता है कि यार कल करते करते हमने तो पूरी जिंदगी बर्बाद कर दी। अब लड़ाई की बात आती है। मैकडफ जो लड़ता रहता है तो मैकडफ बताता है macbeth को कि मैं नेचुरली बॉर्न नहीं हूं, मेरी मां की डेथ हो गई थी तो मुझे अनटाइमली मदर के वूम से निकाल दिया गया था। अब macbeth को लगा कि मैं ठग लिया गया हूं, और मैकडफ और macbeth दोनों लोग लड़ते हैं और लड़ने के बाद मैकडफ जो है macbeth को मार देता है। और यहां से जो प्ले है बदल जाता है। इसके बाद मारने के बाद जब उसने मार दिया, मैकडफ ने macbeth को जब मार दिया तो फिर क्या था, फिर क्या था, अब जो स्कॉटलैंड है तो स्कॉटलैंड का अब राजा भी तो बनाया जाएगा, बिल्कुल बनाया जाएगा। मारने के बाद उसका सिर धड़ से अलग कर दिया और प्रिंस मैलकम को इंग्लैंड का राजा घोषित किया गया कि मैलकम जो है अब राजा बनेगा। अच्छा, macbeth इतना परेशान इसलिए हो गया था क्योंकि किंग डंकन ने अनाउंस कर दिया था कि मैं अब अपना उत्तराधिकारी चाहता हूं, और macbeth सोचता था कि अगर उत्तराधिकारी बन गया तो मैं तो कभी राजा बन ही नहीं पाऊंगा, इसीलिए उसने ये सारे कुछ कदम उठा लिए। दोस्तों एक सीन और है, एक पोर्टर सीन भी है। Porter scene basically comic relief की तरह यूज किया गया है इस प्ले में। किंग डंकन के मर्डर के बाद जो पोर्टर हैं, तो पोर्टर्स को लगता है कि जैसे वो हेल के जो दरवाजे हैं उसके वो गेट कीपर हैं। तो ये बेसिकली एक सीन का डिस्कशन है, वो पोर्टर सीन कॉमिक रिलीफ की तरह कंसीडर किया जाता है। तो प्ले जो है आपका macbeth के मर्डर के साथ ही खत्म हो जाता है।
बेसिकली लेडी macbeth को बहुत ही फेमस कैरेक्टर माना जाता है इंटायर लिटरेचर में। सेटन जो है इसका सर्वेंट होता है। ये दोस्तों एक ट्रेजेडी ऑफ एम्बिशन है, है ना। और macbeth की फेमस स्पीच ये देखिए, tomorrow and tomorrow and tomorrow creeps in this pretty pace from day to day to the last syllable of recorded time. ये वही है tomorrow and tomorrow and tomorrow कि कल करते करते मैंने अपनी लाइफ स्पेंड कर डाली। सेटिंग इसकी दोस्तों स्कॉटलैंड है, हॉलिनसेड क्रॉनिकल इसका इंस्पिरेशन है, वो भी मैंने आपको बताया था, है ना। यस, क्योंकि दोस्तों, अ, macbeth प्ले कोई नाम नहीं लेता था, इसे एक स्कॉटिश प्ले भी बोला जाता रहा है। स्कॉटिश प्ले इसलिए स्कॉटिश प्ले बोला जाता था क्योंकि मानते थे कि एक बुरा साइन है, इससे इल ओमेन होता है, है ना, अनर्थ होता है कुछ, तो इसीलिए इसे कई बार जो है स्कॉटिश प्ले के नाम से जाना जाता रहा है। और ऐसा भी, अ, उस टाइम पीरियड में मानना था कि सैटन ने शायद दो विचेस भेजी हैं, फर्स्ट विच, सो बेसिकली ये ग्रे माल्किन है और सेकंड विच जो है पैडकॉक है। सो ये बेसिकली यहाँ पर आपको नजर भी आते हैं जब वो तमाम सारा इन्वोकेशन एंड ऑल का पार्ट इसमें नजर आता है। ये कुछ इसकी फेमस स्पीचेस हैं इस प्ले की, जैसे ये ओपनिंग वाली है fair is foul and foul is fair, ये वाली है ना। और इसके बाद देखिए look like innocent flower but but be serpent under rust. थोड़ा सा अगर स्क्रीन में आपको दिखाई ना दे रहा हो ना तो क्वालिटी अच्छी सेट कर लीजिएगा। मैंने इसलिए डाला था कि जैसे बच्चे प्रिंट करवाते हैं तो एक ही पेज में सारा कुछ प्रिंट हो जाए, है ना। एक्शन को लेकर के भी यहाँ पर बातचीत करी गई है। If it were done it is done then it were well it were done quickly. Macbeth का कहना था कि जो होना है जल्दी से होना चाहिए। False face must hide what the false heart doth know. झूठा चेहरा बिल्कुल हाइड कर लेता है जो दिल, फॉल्स दिल, heart doth know. There is no art to find mind construction. ओहो क्या गिरा, ओके ठीक है। There is no art to find mind's construction in the face. ये देखिए macbeth की लाइन है कि देखिए दुनिया में ऐसी कोई तरकीब नहीं है कि किसी के दिमाग में क्या चल रहा है वो फेस से जाना जा सके, ऐसी कोई कला है भी नहीं। और ये देखिए यहाँ पर double double toil and trouble, fire burn and cauldron bubble, है ना। What is done can not be undone, जो हो चुका है उसे दोबारा से बदला नहीं जा सकता, है ना। Yes, here is smell of blood, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। Sweeten these this little hand, और a little water cleans off this deed. ये लेडी macbeth का ही कहना था पहला कि थोड़े से वाटर से धो लेंगे, लेकिन बाद में here is the smell of blood उन्हीं को नजर आता है बेसिकली, है ना। यस, डैगर सीन का ये स्पीच है। Is this a dagger which I see before me, क्या ये वही डैगर है जो मैं अपनी आँखों के सामने देख रहा हूँ?
Present fears are less than horrible imaginings, ये किंग डंकन का कहना है बेसिकली macbeth प्ले में। और ये जो स्पीच है ये उनकी है, out out of brief candle life is, ये वही आपके macbeth की स्पीच है, काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आती रहती है, एक्ट 5 सीन 5 में। तो ये था दोस्तों आपका प्ले, और यहीं से वो टाइटल लिया गया है विलियम फॉकनर का साउंड एंड फ्यूरी वाला। देखिए जब भी मैं पढ़ाता हूं तो आपको एक बात बता दूं, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का कहना होता है कि I always take time in classes, है ना। देखिए 5 मिनट 10 मिनट की अगर आप 5 से 10 मिनट अगर आप पढ़ लेते हो तो एक बात आप जान लीजिए कि उस 5-10 मिनट की पढ़ाई से 5-10 मिनट में अगर आप एक प्ले पढ़ लो तो 5-10 मिनट का ही नॉलेज मिलता है। जब आप बड़ी क्लास देखते हैं तो आपको बड़ा नॉलेज मिलता है। आपने इस पूरे प्ले को पढ़ा, पूरा सुना धैर्य से, हर एक चीज एनालिसिस के साथ समझी, है ना। अगर 3 मिनट 5 मिनट 10 मिनट में इसी प्ले को पढ़ा दिया जाए तो आप कितना जानोगे? बस आप एक समरी आउटलाइन जान सकते हो, उसके अलावा बहुत सारी चीजें नहीं जान सकते। एक जिसे कहते हैं क्रिटिकल एनालिसिस, वो भी नहीं हो पाता। बाय द वे अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप कोर्सेज भी हमारे ले सकते हैं। नीचे नंबर दोस्तों आपका चल रहा है, देख लीजिए। इस नंबर पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं अपना नाम और कोर्स का नाम। कोर्स की जानकारी आपको आपके व्हाट्सएप नंबर पर आ जाएगी। कोई कंफ्यूजन रहे तो आप व्हाट्सएप पर फिर से मैसेज कर सकते हैं, है ना। कॉल भी कर सकते हैं, लेकिन जब बहुत ही नेसेसरी हो तभी आप कॉल करें। बाकी दोस्तों आप सभी को क्या कैसी लगी ये क्लास कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। सारी चीजें मैंने कोशिश करी है कि इस प्ले की एक ही बेसिकली, अ, क्लास में संजो दूं, जितने भी एग्जाम पॉइंट्स हैं। जैसे एक एग्जाम पॉइंट वो भी है, अम, अ, फ्रेट्स एंड स्ट्रेट्स करके दो लाइंस, वो वाला भी फिलअप करना। तो मतलब ऐसी कई, कई सारे एग्जाम पॉइंट है जिनको मैंने डिस्कस किया है। अगर आप इतना कवर अप कर लेंगे आप किसी भी एग्जाम में बैठ सकते हो। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत। और आप ऐसे ही Literature Lovers से जुड़े रहें और चैनल को Subscribe कीजिएगा। नमस्कार तब तक के लिए।